विडियो पसंद आती है तो एक लाग यह रुकर देना चले स्टार्ट करते हैं टैस्ट कुश्चन नंबर बन है देगे हाल ही में भारत ने इरान के रणीतिक चाह बहार बंदरगा के परिचालन का कारेबार ग्रहन किया है नंबले के दमें से किन या किस तरीकों के दोरा किस तरीकों से जो चाहबार बंदरगा वो भारत के लिए उपियोगी हो सकता है पहला है यह भारत को पाकिस्तानी मार का परियोग किये बिना अफगानिस्तान तक माल भेजने का अबसर परदान करता है यह अंतराश्टिय उत्तरदक्षन परिवहन गलियारे तक पहुंच है तु भारत के लिए एक प्रमुक सहायक बंदरगा के रूप में कार करेगा अंतराश्टिय उत्तरदक्षन गलियारा तो यह भी करेक्ट है यह चीन की तथा कथित इस्ट्रिंग ऑफ पर्ल रणनीती का प्रतिकार करने में मदद करेगा तो तीनों के तीनों स्टिट्मेंट करेक्ट हैं आवाउट चाह बाहर पोर्ट तो इरान का देखिए चाह बाहर बंदरगा ओमान की खाड़े में इस्तित है इस तरह से पूछा जा सकता है कहां इस्तित है और यह देश का एक मातर समुत्री बंदरगा है इसका इरान का चाबाहर बंदरगा के क्रियाशिल होने के बाद भारत बिना पाकिस्तानी मार का परियोग किये अफगानिस्तान को माल की पूर्ती या पूर्ती कर सकता है अंतराश्य उत्तर दक्षन गले अरा क्या है भारत रूस इरान योरप और मध एसिया के बीच माल की ढुलाई के लिए जहाज रेल और सडक मार का एक बहु रूपात्मक परिवेहन तंत्र और string of pulse क्या है string of pulse चीन का मोतियों की माला कतात पर हिंद महासागर छेत्र के देशों में सैन्य और बाने जिक सुविदाओं के तंत्र से है अब चावार बंदरगा गौदर बंदरगा से निकटता के कारण छेत्र में चीनी उपस्तिती का मुकाबला करने में भारत के लिए लाबकारी होगा जो चावार पोट है एरान का वो गौदर बंदरगा के निकट है अब उसके कारण क्या होगा जो चाइना है चाइना की उपस्तिती का जो छेत्र है चीन वाला उसकी उपस्तिती का मुकाबला करने के लिए भारत की लापकारी होगा अगला प्रशन है भारत 2022 में देश के 75 वे सोतंतरता दिवस के अफसर पर 22 वे G20 सम्मेलन की मेजवानी करेगा अब G20 सिखर सम्मेलन के बारे में निमलिकत कत्नों पर विचार कीजिए एक तो यह तयार होगे है कि जो भारत है वो 22 वे G20 सिखर सम्मेलन की मेजवानी करेगा कब करेगा 2022 में करेगा और इस समय भारत की जो सोतंतरता होगी सोतंतरता दिवस 75 वा होगा तो गार टो जी टोर टी सिखर सम्मेलन एक ग्राष्टे मलंच है जो वार्सिक रूपस से आयुजट किया था अमत्लब हर साल मने ज ऑन जा था खरेर सिखर सम्मेलन का मेजवान देश flips पूरे वर्स वानफ का नियत्रत्व करता जो होता है है तो यह बहुंतर है किवल वैस्विक समाविष्टी और्थिक मुद्दों पर गेंद्रिट होता है तकma सारे ह esos सामिल किया जाते हैं इसमें हर सारे मुद्दों पर चर्चा होती है कि जैसे अक्र अधान प्रदान और प्रश्टाचार से निपटना, सारे मुद्रे होते हैं, कुपोशन से निपटना और वैश्विक ग्लोबल वार्मिंग, परियावरन संतुलन, परियावरन प्रदोशन सब आता हैं, तो पहला और दूसरा करेक्ट हो जाएगा केबल, पहला और दूसरा, तो G20 सिकर सम्मिलन नाकेबल व्यापक आर्थिक और व्यापारिक वल की वैश्विक मुद्दो की विस्तत स्रंखला है, जिसमें विकास, जलवाई, उपरिवर्दन और उर्जा, स्वास्त, आतंकबाद के विरोध के साथ साथ, प्रवास, अवन, सरनार्थी, संकट पर भी ध् जिनका वैश्विक अर्थ वहस्ता पर व्यापक प्रभाब पड़ता है, जिट्वेंटी सिकर सम्मिलन का मेजवान देश, दिसंबर से लेकर अगले वर्ष के नामबर तक एक वर्ष के लिए जी ट्वेंटी के अध्यक्स के रूप में नित्रत्व करता है, अगला प्रशन ह टैली रोबोटिक सरजरी के संदर में निमलेत कत्मों पर विचार कीजिए, टैली रोबोटिक सरजरी में रोबोट के माध्यम से नियंत्त उपकरणों का प्रियोग करके दूरस्त इस्थान से रोगी की सरजरी की जाती है, यहाँ पर टैली रोबोट है, यहाँ पर पेशें तो correct है बहुत बड़ी बात है दोनों के दोनों statement है हम पर correct है टेली robotic surgery के बारे में तो टेली medicine शिकितसा बिग्यान के साथ सूचना और संचार प्रोद्विग की ICT के परभावी संचलन से उतबंद स्वास्त बिग्यान में एक आगामी छेतर है टेली robotic surgery में रोबोट के माध्यम से नेंत्रे तुप करनों का अपयोग करके दूरस्त इस्थान से रोगी की सरजरी की जाती है भारत मानप पर एक टेली robotic coronary surgery करने वाला बिस्व का first country बन गया है अगला प्रशन है गवा संचित निधी के अंत्रकत एक गवा संचित निधी के अंत्रकत एक गवा संचित निधी कोस इस्थापित किया जाएगा लग से इसको प्रोटक्ट किया जाएगा तो संचित निधी नहीं है गलत है किवाल पहला यहां पर सभी हो जाएगा है यू वह दखन एक गवा हमके जीवन के खत्रे के आधाल पर इसे तीन स्रेडी में बाट már आड है स्रिणी A है स्रिणी B है स्रिणी C है स्रिणी A में क्या है ऐसे मामले जिनकी जांच के दोरान या जांच के बाद गवा या उसके परिवार के सरस्यों को जीवन का खत्रा है ऐसे मामले जहां जाँच के दौरान या मुकदमे के विचारन के दौरान गभा या उसके परिवार के सरस्यों के प्रतिष्ठा सुरक्षा और समपत्ती को खत्रा है ऐसे मामले जहां गवा या उसके परिवार के सरस्यों पर जाच या मुकदमे की सुनवाई के दौरान प्रतिष्ठा या संपत्ति के उत्पिड़न का खत्रा है राजिया और केंदर साशित पर देशों द्वारा एक गवास अंडरक्षन को सिस्थापित किया जाएगा दोनों के द्वारा और कारिकरम के लिए आवश्यक खर्च इसी कोस से आयोजित होंगे अगला प्रतिएक 6 दिसंबर को निम्न में से किसकी पूर्ण तिथी मनाने के लिए महापरी निर्मान दिवस मनाया जाता है तो देखे जो माहापरी निर्मान बैसे जो किया गया है जो कहा गया है अपने मद्ध कारीन भारत में प्राचीन कारीन भारत में वो गोतम बुद्ध के मृत्ति को कहा गया है लेकिन यहां 6 दिसंबर को भीमराम बेटकर की पूर्ण तिति में दिवस मनाया जाता है 6 दिसंबर नियाईवादी, आर्थ सास्त्री, राजनेतिक, ऐवन समाज सुधारक थे, एक ये आदमि में चारचार कौलिटी, चलिए एगला प्रश्ण है निमलिकित में से कौन Global Climate Risk Index जारी करता है तो ये करता है German Watch कौन करता है Global Climate Risk Index German Watch तो Global Climate Risk Index 2019 में इसका विस्टलेशन किया जाता है कि मौसम संबंधी नुकसान की घटनाओं का देशों और छेत्रों पर किस हद तक पुर्भाब पड़ा है यह है रेंक वरलेन इस्थित एक स्वतंत्र विकास और परियावरन संगठन जर्मन वाच द्वारा जारी की जाती है कहां पर इस्थित है वरलेन इस्थित स्वतंत्र विकास और परियावरन संगठन जर्मन वाच साथवा प्रश्न हाल ही में समाचारों में रहा पद, क्या है परम इशान संबंदित है, किस लिए संबंदित है लेगे जहाँ परम आजाए रा जहाँ परम आजाए वो लगता ही है, वो कम्पूटर ही होगा परम अब इशान तो ये क्या है सूपर कंप्यूटरिंग फैसलिटी है तो केंद्रिय मानप संसादन बिकास मंत्राले ने IIT गुवाहटी में परम इशान सूपर कंप्यूटरिंग सुविधा सुरू की है यह पूर्वुत्तर पूर्वी और दक्षणी छेत्रों में सबसे तेज दथा सक्तिसाली कंप्यूटर है परम इशान का उप्योग Computational Chemistry और Civil Engineering Structure Nano Block Self Assemble Optimization आदी अनुपरियोग छेत्रों में किया जाता है पूर्वत्तर भारत में मानसून के दौरान भारी वर्षा होती है जिससे बाढ और भूस ख्लन का खत्रा होता है अब क्या करेगा परम इशान का उप्योग करके मौसम, जलवाई, मौडलिंग और भूकम पियर डेटा परसंस्क्रण के लिए मतलब लाबकारी होगा या इसका यूज किया जाएगा अगला प्रस्न है वन स्टॉप सेंटर इस कीम के संदर में निमलेगित कत्रों पर विचार कीजिए वन स्टॉप सेंटर देखने में वन नहीं है, यह फोरेस्ट वाला वन नहीं है यह महिला और वाल विकास मंत्रा लेके अधीन एक केंद्र प्रावजित योजना है यह निजी या सारवजनिक इस्थानों में हिंसा से प्रवावित अठारे वर्षे अधिक उम्र की महिलाओं को सहता प्रदान करेगी तो जो अठारे वर्षे नीचे की महिला हैं उनका क्या? गलता स्टेट्मेंट यह योजना निर्विया फंड द्वरा वित्त पोशित है तो correct है, तीसरा correct है, पहला correct है महिला और वाल विकास मंत्राले के अधीन है वन स्टॉप सेंटर और निर्वया फंड इसको वित्तपोशित करेगा और ये 18 वर्से कम बाली महिला और उसके बाद बाली महिला सभी महिलाओं के लिए हैं तो केबल यहाँ पर पहला और तीसरा सही हो जाएगा तो वन स्टॉप सेंटर O.S.C. योजना महिला और वाल विकास मंत्राले के अंत्रकत एक केंद्र पैजित योजना है जाती वर्ग धर्म छेत्र योन अभी विन्यास या वेवाहिक इस्तितियों के बाबजूद O.S.C. हिंसा से प्रभावित 18 वर्ष से कम आयू की लड़कियों सहित सभी महिलाओं का समर्दन करता है इस योजना को निर्वे कोस के माध्यम से वित्तपोशित किया जाता है योजना के तहत केंद्र सरकार हो या फिर संग सरकार हो मतलब केंद्र सरकार, राज्य सरकार, संग सरकार, संग राजशेत प्रसासन को 100% वित्तपोशित सहायता प्रदान करेगा अगला प्रशने कृशी एवं किसान कल्यान मंत्राले द्वारा शुरू किये गए राष्ट गौकुल मिशन का लक्ष क्या है राष्ट गौकुल मिशन देखे इसका लक्ष है भारत की स्वदेशी नसलों की उत्पादक्ता में ब्रद्धी करना तो पेशेवर क्रशी प्रवंधन के माद्यम से भारत की स्वदेशी नसलों की उत्पादक्ता बढ़ाने और वहतर पोशन के लिए क्रशी और किसान कल्यान मंत्राले द्वारा ये मंत्राले के नाम याद रखिए क्रशी और किसान कल्यान मंत्राले कौन सा मंत्राले क्रशी और किसान कल्यान मंत्राले द्वारा राश्टी गोकुल मिसन की सुरुआत की गई यहां कुछ भी घुमा सकता है महिल आयवमवाल विक परियावरान संद्रक्षन लेकिन क्रशी और किसान कल्यान मंत्राले को याद रखना राष्टि गूकुल में सन स्वधेशी नसलों के संद्रक्षन और विकास को बढ़ाबा देने के लिए इसका शुरुवात की गई अगला प्रशन है प्रधान मंत्री क्रशी सुचाई और ज बरबाद हो यह मिशन जल संसादन नदी विकास और गंगा पुनरुद्धार मंत्राले दोरा संचालित है यह खेत के इस तरपर सिचाई के में निवेश को बढ़ाता है तो तीनों के तीनों स्टेटमेंट यहां पर करेक्ट हैं प्रधान मंत्री क्रिशी सिचाई हो जना मतल क्रिशी सिचाई योजना तो इस योजना को पांच वर्ष के लिए मतलब 2015 सोले और 19-20 की अबधी के लिए 50,000 क्रोड रुपे के परिवे के साथ अनुमोदित किया गया था 2015 सोले में यह यह योजना जल संसादन नदी विकास और गंगा संडेक्शन मंत्राले दोरा संचालि पी-म-क-स-वाई इसका सौट फॉर्म है योजना के साथ चल रही योजना है जल संसादन नदी विकास और गंगा संडेक्शन पुनुद्धार की तुरित सिचाही लाब योजना जल संसादन विकास का एक इकरत वाटर सैट प्रवंधन कारेक्रम तथा कृसी एवं सहयोग विभाग और आन फार्म बॉटर मैनेजमेंट तो इसको नहीं भी आपको याद रखना है तो इसको तो याद रखी 2015 से बीस तक का इसका लक्स है पचासे अरक्रोड उपे से शुरू की गई है और यह मंत्राले इसके अंतरकत कारक्रत है इस मंत्राले के अंतरकत यह कार रहत है अधाय गंग यह तो गंगा संदक्षान जलसन जातन ओर नदी भिकास को है अगा